हाई मैं हूँ दिशार और मैं वेब दुनिया को 18 साल कंप्रीट करने पर कंप्राचुलिर करना चाहूँगा रितिक रोशन को भेजा कंगना रनोट का एक एमेल लिख हुआ है जिसमें उन्होंने सल्मान खान के बारे में लिखा है कंगना ने रितिक को एमेल किया जिसमें लिखा तुम बिग बॉस में गए थे मैं खुश हूँ कि तुम सल्मान खान से नहीं मिले वह बहुत अजीब हैं मैंने एक बार जब उनकी फिल्म करने से बना कर दिया तो सल्मान ने कहा कि करीना कपूर वो फिल्म कर रही है लेकिन मैंने तुमें पहले आफर की थी करीना को उस फिल्म से कोई फायदा नहीं होगा लेकिन तुमें जरूर होता यह सुनकर मेरा मुँ खुला रह गया क्या वह संकी है बज्जंगी भाईजान में करीना ने जो रोल किया है क्या उससे मेरा करियर बनता किस दुनिया में वह रहते हैं उनके किस हिरोईन का करियर बना है वह अक्सर मेरा मजाग बनाता है एक बार उन्होंने कहा कि तुम इतना काम क्यों करती हो कैटरीना को देखो वह परफेक्ट एक्ट्रेस है सुन्दर दिखती है और अपना मुह बंद रखती है मैंने सलमान से कहा कि वह 19 सदी जैसी बाते कर रहे हैं मुझे कैटरीना या सलमान बनने में कोई रूची नहीं है इससे वह नाराज हो गए और मुझे अप शब्द कहने लगे इसके बाद हमने दो साल तक कोई मुलाकात नहीं की बाद में उन्होंने मुझे फोन और मैसेज हिये लेकिन मैं नहीं की नाखुश लोग ऐसी ही हरकत करते हैं और आप उन्हें देखना पसंद नहीं करते कंगना के इन बातों में कितनी सचाई है ये तो वे और सलमान ही जानते हैं लेकिन जिस तरह से कंगना के इमेल सामने आ रहे हैं उससे लग रहा है कि पूरी फिल्म इंडस्री से वे अंगा ले रही है